भगवान कहते हैं कि उदास मत होना क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ सामने नहीं पर आसपास हूँ पलकों को बन कर दिल से याद करो मैं और कोई नहीं तेरा आत्म विश्वास हूँ कुछ शकायते बनी रहें तो बहतर है चाशनी में डूबे रिष्टे वफादार नहीं होते हैं चाहे हम अपने पापों को छपाने के लिए कितने ही हतकंडे अपना लें लेकिन परमात्मा की न्याय विवस्था से बच नहीं सकते जिन्दगी में अगर फैसला ले लिया तो पलट कर मत देखो क्योंकि पलट कर देखने वाले इत्यास नहीं रचा करते जिन लोगों में आपकी कीमत ना हो ऐसे लोगों के साथ बैठने से अच्छा है अकेले खड़े रहना शरीप इंसान शराफत की वज़ा से चुप रहे गया बदमाश ने समझा की उससे जवाब देना नहीं आता किसी को बहस से जीतने की बज़ाए मौन से पराजित करो क्योंकि जो आपके पास सदा बहस करने के लिए तत्पर रहता है वह आपके मौन को कभी भी सहन नहीं कर सकता सुब चाते हो तो रात में जागना नहीं शान्ती चाते हो तो दिन में सोना नहीं सम्मान चाते हो तो विर्थ बोलना नहीं प्यार चाते हो तो अपनों को छोडना नहीं जब पैसा नहीं होता है तो सब्जियां पका कर खाती हैं, जब पैसा आ जाता है तो सब्जियां कच्छी खानी पड़ती हैं, जब पैसा नहीं होता है तो मंदिर में भगवान के दशन करने जाते हैं, जब पैसा आ जाता है तो इंसान मंदिर गुनने जाते हैं, जब पैसा नहीं होता है तो नीन से जगाना पड़ता है जब पैसा आ जाता है तो नीन की गोलियां देकर सुलाना पड़ता है हमारा मन हमारा ओजार है हमें इसका मालिक बनना चाहिए ना की गुलाम जीवन में हर जगर हम जीत चाहते हैं सिर्फ फूल वाले की दुकान ऐसी है जा हम कहते हैं कि हार चाहिए क्योंकि हम भगवान से जीत नहीं सकते हैं अकेले चलना सीख लो जरूरी नहीं कि जो आज तुमारे साथ है वो आगे भी तुमारे साथ रहे रिष्टों के बाजार में वो व्यक्ति हमेशा अकेला रह जाता है जो दिल और जुबान से साफ होता है